आज मैं पांच वी पयम कांटों में राह बनाते हैं शुरो कर रहे हूं इस पाट के कवी हैं रामधारी सी दिनकर रामधारी सीमा खाते हैं कि जो लोग बहदूर होते हैं वे मुसीबते और समस्यावों को गबराता हैं कांटों में राह बनाते मतलब इसका हर्त है बच्छे जो लोग बहदूर होते हैं वे मुसीबते और समस्यावों को गबराता है देखें बचें, फस्ट पैरा, सच है विपत्ती जब आती है, कायर को ही दहलाती है, सूर्मा नहीं विचल होते, क्षाण एक नहीं दीरज खोते, विग्णों को गले लगाते है, कांटों में राह बनाते है देखें बचें, सच्च आपोजिट है, जूटों, विपत्ती मतलब प्राब्लम सों, कायर, कायर आपोजिट है, वीर, सूर्मा इसका परियायवाची शब्द है, वीर, दीरज खोते, धैरी का नश्ट हो जाना उसका आर्त है देखें बचें, सारामशा, कवी काते हैं कि मुसीबत जब आती हैं, तब कमजोर वेक्ती मतलबा, कायर, डलर्स उससे आते हैं मुसीबत आने के बंदर में, आने के संदर्ब में काउंडर जाता हैं, कायर, वेक्ती, डलर्स लेकिन, वीर, पुरुष, पर, क्लावर्स, वीर, पुरुष, बहदुर, लोगों, अपने मार्गों से नहीं हटते, पर वो नहीं डर्ते उस मुसीबतों से नहीं डर्ते, काउं डर्ता है या, डलर्स डर्ता है, नहीं डर्ना चाहिए, हमें, वीर, पुरुष, देश्वासी है हमें अपने मार्गों से नहीं हटते, वे जर्रासी देर के लिया भी अपना दैर नहीं छोडते, तोड़े समाई खोबी वो अपने दैर नहीं छोडते वे विग्णों परशानियों को दैर से अपना कर, उनका सामना करते हुए समाधान डूनते है, देखें, वे विग्णों और परशानियों को दैर से अपना कर, अपना मान कर, वो दोनों को अपना मान कर, दोनों मतलब विग्णों और परशानियों को, दोनों को भी दैर से अ वो अपना मान कर उनका सामना करते हुए समाधान डूंते हैं। बारे में आमें सोचना चाहिए बच्छे, डलर्स ओ ओनली वो डरते हैं, नहीं डरना चाहिए, क्यों डरना चाहिए, नेक्स्ट पेरा बच्छे, हाई काउन विग्न ऐसा जग में, तिक सके आदमी के पग में, खम तो तेलता है, जब नर परवत कें, जाते पाव उकड, मानव जब जोर लगाता है, पत्तर पानी बन जाता है, बहुत अचाहिए, पयम देखिए, क्या है इसा रमशुआ, कवी ने काते हैं कि कोई भी मुसीब आईसा नहीं है, जो बहुत दूर आतमी का रास्ता रोक सके, जब पुरशार्ती मनुश्यों उत्ता से आगे बढ़ता है, कवन आगे बढ़ता है, उत्साही लोग, किसे इंट्रेस्ट रहता है, वो आगे बढ़ता है, तब पाहाडी हिल जाता है, इंट्रेस्ट रहने वाल वेक्ति आगे बढ़ते हैं उसको देख कौन हिल जाता है पहाड पहाड मतलब मौन्टेन वो भी डरता है उसकी उत्सा को देख कर मनश जब आपनी कारिक्षमता प्रदर्शित करता है तब कटिन काम आसान हो जाता है देखिए उस काम करने के लिए फस्टा में इंट्रेस्ट सकते है इसलिए अपनी कारिक्षमता प्रदर्शित करते है तब कटिन काम दिफिकल्ट और काम भी क्या हो जाती है आसानी से हो जाती है इसलिए फस्टा में उसकर इंट्रेस्ट दिखाना चाहिए इग्जाम्पल बर्फ, बर्फ कैसे रहती है पत्तर की तरह रहती है वो बर्फ क्या हो जाती है दूपाना के संदर्ब में पिगल कर पाने का रूप लेती है इसलिए difficult रानेवाले काम भी आसानी से हो जाती है easy हो जाती है इसलिए फस्ट हमें उस पर इंट्रेस दिखाना पड़ेगा नेक्स्ट पैरा बचे गुण बड़े एक से एक प्रखर है चिपे मानवों के बीतर मेहंदी में जैसे लाली हो वर्तिका बीच उज्याली हो बत्ती जो नहीं जलाता है डूशनी नहीं उख पाता है देखिये बचे कवी काते हैं कि मानवों में अनेक गुण Pictures हो रते है देखिये मानवों में अनेक गुण चिपे हो चिपे रहती है उसकी मन मैं एक जाम्पल मेहंदी मेहंदी में लाली मा आवरो फूर्तिका का है किसमे? मेहंदी में लालिमा है और दीप के बत्ती में प्रकाश देखिया मेहंदी में क्या है लालिमा है और दीप में बत्ती डाले तो प्रकाश मिलती है बत्ती नहीं डाले तो दीप में प्रकाश नहीं मिलेगा जो वेक्ति यह बत्ती नहीं जलाता है उसे कभी प्रकाश नहीं मिलत मिलता है आशय यहाई की जो पुरुशार्ट नहीं करता उसे कुछ भी नहीं मिलता किसने उस पर एफट नहीं रखता है उसे कुछ नहीं मिलेगा understand किसने उस काम पर एफट नहीं रखता है उसको कुछ नहीं मिलेगा देखें मेहन ली हमारे हाथ पर लगा है तो क्या में लगा उसका कलर मिलेगा उसकी वो एक गुण उसमें मिलती है उसी तरह उस काम पर हमें आमें एफर्ट रखना चाहिए तब उसका एफर्ट कफल मिलेगा ओके अंडेस्टेंड हो गए मैं समाज रही हूँ बचे नेस्ट क्लास में नेक्स्ट लेसन देखेंगे